हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है, घोड़े द्वारा गाड़ी खींचे जाने की स्थिति में कौन सा बल घोड़े को आगे बढ़ाता है? तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। आ, सबसे पहले अगर हम यहाँ घोड़ा बनाएं, ये हमारा जो है आ, घोड़ा हो गया। हाँ बच्चों, ये देखने में तो लग नहीं रहा पर ये घोड़ा ही है। अब क्या है, इसके जो है एक पीछे घोड़ा गाड़ी हम जानते हैं, गाड़ी बंधी है। अब बोल रहे हैं ये हमारा घोड़ा हो गया। तो घोड़ा हमें हमें प्रश्न में ये बोल रहा है कि घोड़ा किस बल के कारण जो है ये आगे की ओर जाता है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो घोड़ा किस बल के कारण आगे जाता है, तो ये बहुत बेसिक सा जो है नियम होता है, वो जानते हैं न्यूटन के न्यूटन के तीसरे नियम की बात करें तो न्यूटन का तीसरा नियम हमें क्या बोलता है कि कोई जो क्रिया होगी, प्रत्येक क्रिया की सदैव समान तथा जो है विपरीत दिशा में जो है प्रतिक्रिया होती है। ये हम जानते हैं, ये न्यूटन का तीसरा नियम बोलता है। तो यहाँ से अगर देखें तो ये घोड़ा क्या करता है, इस घोड़ा जो है इस ज़मीन को पीछे की ओर जो है बल लगाता है, यानी इस ज़मीन को पीछे खिसकाना चाहता है। तो जो बल लगता है वो पीछे, यानी इस ज़मीन को जो है पीछे, तो तो यहाँ पर जो यानी जो क्रिया कार्य करती है वो क्या करती है, ये ज़मीन जो है, ये जो ज़मीन है बल लगाती है किस पर, घोड़ा पर, कि किधर आगे की ओर। तो इस प्रतिक्रिया के कारण यानी घोड़ा ने क्या किया, पीछे बल लगाया, ये क्रिया हो गया। तो इस प्रतिक्रिया का जो ज़मीन ने प्रतिक्रिया किया कि इक्वल बल जितने यानी बल से ये पीछे लगा रहा है उतने ही बल से ये आगे की ओर करेगा। तो उस यानी उस ज़मीन के द्वारा लगाए गए बल के कारण ये जो है घोड़ा आगे बढ़ता है। यही हम दैनिक जीवन में करते हैं कि मनुष्य पैदल कैसे चलता है आगे की ओर, तो इसी यानी न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार ही चलता है। तो अगर हम अपना आंसर देखें तो आंसर जो है हमारा वह बल जो भूमि घोड़े पर लगाती है, यानी हमारा जो ऑप्शन तीन है वो करेक्ट आंसर है। Thank you.